कैसे आप लोग बढ़िया एकदम बढ़िया रहे चीज़ देखिए मेरे प्यार रिशेंट बहुत सारे जगहों पर आप लोग को बताया जा रहा है कि परिच्छा पैटन बदल गया तो आखिर कर आप लोग को यहां पर पेपर कटिंग देख रहे होंगे विया हार बोड ने दिर्ग उतर ये प्रसनों में आंत्रिक विकल्प को कर दिया है समाप्त प्रसनों की संख्या पढ़िया यानि कि आप लोग को प्रसनों की संख्या पढ़िया अब आप लोग को प्रसन पत्र का पैटन बदला या आप लोग को जो है सब्जेक्टिव में बढ़ा दिया है औ अगर आप लोग को यहां पर पता चल ला होगा कि सबसे पहले 50% पुछता था, 50% बनाना पड़ता था, उसके बाद क्या किया, बिहार बोट ने 2015 के बाद, 2016 के बाद क्या किया, 17, 18, 19, 20 तक क्या किया, कि कोश्चन जो है, 60% पुछता था और 50% बनाना पड़ता था, ठीक, COVID-19 आने के बाद, आप लोग का जो है, परिक्षा पैटर्न, जो है लगबग 100% कर दिया गया, यानि कि 70 अगर अबजेक्टिप उस्ता, तो 35 बनाना है, 100 अबजेक्टिप उस्ता है, तो 50 बनाना है, तो क्या मेरे प्यारेशिंट, क्या इस बार जो है, 2025 परिक्षा में ब से बचाने जा रहा हूं, आप लोग अगर नहीं नहीं हो, तो आप लोग जाओर हमारे साथ जूरे रहेंगे, और वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, जिससे आपको संपून जनकारी प्राप्त होगा, कि क्या इस वर्ष जो है, आप लोग का परिक्षा पैटर्न उतना ही रहेगा, या बदल जाएगा, क्या खेल वेल होने वाला है, तो यहाँ पर देखिए आप लोग को, यहाँ पर आप लोग देखेंगे, मेरे प्यारे इसेंट, तो यहाँ पर दिखा गया होगा, कि सारा नियम बदल गया, पैटर्न बदला, यहाँ पर हम लोग देखेंगे, नीचे की और आते हैं तो हम लोगों को यहां पर दिखेगा मेरे प्यारे शेंट यहां पर दिखाई देता होगा बिहार बोर्ड बीए सीवी पटना मैट्रिक इंटर परिक्षा दुजर पचीस का पैटर है ना तो यहां पर आप लोगों को सबसे पहले नमबर बाद पूरी जनकारी आप लोगों को जानना होगा अधूरा जनकारी के कारण बहुत सारे चाचात रहा हो जो कॉमेंट में अबहुत रहे सब भी लिख सकते हैं क्योंकि सबसों चेंगे की सर ने गलत बता दिया तो नहीं मेरे प्यारे इस वीडियो को जो जो पूरा देखेंगे उनको पूरा अगदम तसल्ली मैं दिलाऊंगा सबसे पहले देखिए को रहा कि भी हार बोड पर तेक पर सो परतिसत अबजेक्टिव पूछ रही थी आप लोग को बता दे कि 25 परिक्षा में objective pattern का एसा रहने वता है तो इस पोस्ट में आप लोग अंतक बने रहे तो Mother को न Whoo औक बनाना होगा कितना लॉं और यह पूरी जनकारी इस में बताने वह आँ ओँगा हूं कि इस पर भी आप लोग को मैं बता आ देखिए बिहार विदले परिक्षा समी तो बता दे कि तो 9 से लेका 25 तक आप लोग को पता चलना चाहिए कि objective pattern कैसा रहता है तो देखिए मेरे प्यार इसेंट यहां पर आप लोग ध्यान देंगे थोरा और बात तो हम लोग नीचे पूरा detail लेंगे यहां पर इसको छोड़ पहले हम लोग pattern जान लेते हैं परिक्षा pattern आप लोग का कैसा रहने बाला है तो देखिए इंटर 12th objective pattern 25 के लिए है ठीक है ओके है तो चलिए 25 के लिए इंटर है तो तो इधर कर लेते है चलिए अब पूरा clear दिखेगा कर आए कि इसका संपून विशयों का objective pattern उसका उतर देन का दोनों के साथ साथ आप लोग को नीचे आवांटन में दर्सा दिया गया है अच्छी तरह से समझ सकते है कि इस बार 25 परिक्षा में 100% objective पूछे जाएंगे और 50% objective बनाना परेगा यानि कि जो non practical है इंटर में खासकर इंटर में non practical भी सए है non practical जिसमें आप लोग जानते ह है कि जिसमें practical नहीं लिया जाता है जैसे हिंदी हो गया इंगलीस हो गया यह सभी विशा है तो उसमें आप लोग को practical नन practical में subject में 100 objective पूछेगा जिसमें से 50 objective बनाना परता है ठीक है ये बात आप लोग को समझ में आ गया होगा अब कर आएदू में practical बाले विशाय में इं मैट्रिक वालों के जो यह objective pattern है क्या है तो मैट्रिक का संपुन बिशाय का subjective objective pattern नीचे दे दिया गया है सो परतिसात यह objective पूछे जाएंगे 50 परतिसात बनाना परेगा यहां पर दिया गया है नॉन practical में 100 objective रहेगा जिसमें से 50 objective बनाना परेगा practical वाले विशायों में 80 रहेगा question और objective जो है बनाना होगा आपको 40 यानि कि practical आप लोग को 20 नमबर का होता है metric में ठीक है न 20 नमबर का और practical कॉपी के बारे में आप लोग को बता दिया गया पिछला वीडियो में आप लोग जान लेंगे आपको रहा कि metric दखिए यहां पर आ 20 नमबर हो जागा practical और विज्ञान यानि कि science हो जागा 80 पलस 20 नमबर हो जागा practical याद रखेंगे याद रखेंगे अब intermediate वाला हम लोग देख लेंगे intermediate वाला intermediate में क्या करा है में radiation कि intermediate यानि का official pattern physics में अगर 70 है तो बनाना होगा 35, chemistry में 70 तो 35, biology में 70 तो 35, non practical में 100, English में 100 और गनीत में 100 यानि कि आप लोग को जो है यह science वालों के लिए हो गया, history में भी आप लोग को 100 रहेगा उसमें से आपको 50 बनाना होगा, है न क्योंकि history non practical है, geography में practical आता है यानि कि और आप लोग को जनकारी मेरे प्यारेशन नीचे दिया गया, संफून जनकारी तो अभी नीचे बचा हुआ है, management जनकारी तो आप लोग को नीचे बचा हुआ है और यहाँ पर डाउनलोड सभी चीजों का लिंक दिया गया है, कैसे आना है इसको जनकारी के लिए गूगल या कुरोम पर सर्च कर लिजेगा, study syllabus ठीक है न, study syllabus सर्च कर लेना है अगर आप लोग नएने हों तो हमेसा अच्छा जनकारी पाने के लिए आप लोग इस चैनल को subscribe कर लिजे, bell icon को press कर लिजे और अपने दोस्तों में share कर लिजे अएसा interface आगा इस पर click कर लेना है ठीक है? अएसा interface आगा इस पर click कर लेना है, उसक चैनल को आजाना है, new update में जैसे यह अप लोग आएंगे तो यहाँ पर क्ट गूट काएगा, option क्ट लेना है, और उसक चैनल यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो विहार बूड eh जैसे किलिक करेंगे आपको पूरी जनकारी आपको यहां पर चल करके आ जाएगी संपून जनकारी को आप लोग अच्छी तरह से पड़ लेंगे जिससे आप लोग कहीं पर भी समस्या नो हो मैं चाहता हूं कि कोई भी समस्या आप लोग कोमेंट कीजिए उस पर तुरंत है उसे ज्हाइन करें या त्यली अर्यक्रयों आपको लेंगें ठीक है और कहीं पर भी घबर आने के आब सकता नहीं है तो चलिए मेरे प्यारे शेंट मिलते आप लोगे साथ नेक्स्ट वीडियो में इतना ही पर बेस्ट अप लाक जा हिंद जा भारत